Hi, this is Ashwani and welcome back to another video. देखो, एक अच्छा डेवलपर बनने के लिए मुझे एसक्यूएल आना बहुत जरूरी है। मैं जावा सीख लेता हूं, मैं मर्न सीख लेता हूं, मैं बैकएंड पूरा आता है, dsa आता है बढ़िया से, मैंने 400-500 क्वेश्चन लगा रखे हैं, लेकिन फिर भी एक अच्छे डेवलपर को प्रॉब्लम आती है। कैसे? जब भी आप कोड करने जाओगे अपने ऑफिस में, जब आपकी जॉब लगेगी या जॉब कर रहे हो, तो जितना टाइम आप एक कोड लिखने में बिताओगे उतना टाइम आप एक डेटाबेस पे बिताओगे। अगर आपके पास डीबीए इंजीनियर नहीं हुआ तो, तो और ज्यादा प्रॉब्लम है। तो आपको बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा चीजों की प्रैक्टिस होनी चाहिए और एक अच्छे लेवल पे आपको एसक्यूएल की और डेटाबेस की नॉलेज होनी चाहिए। अब ये सारी चीजों को आप करोगे कैसे और कहां से करोगे, थ्योरेटिकल क्वेश्चंस कौन से अटेम्प्ट करोगे, प्रैक्टिस के लिए आपको कैसे कैसे चीजें करनी है। ओके, अब देखो थ्योरेटिकल क्वेश्चंस मैं बताता हूं आपको कि आपके इंटरव्यू में क्या-क्या पूछे जाएंगे और प्रैक्टिस के लिए आपको स्कीमा और आपको कौन से कौन से क्वेश्चंस, वो लिंक भी मैं आपको दे दूंगा जो आपको करने हैं, जिससे कि आपका जो एसक्यूएल का लेवल होगा वो बहुत तगड़ा हो जाएगा। तो चलो पहले क्वेश्चंस डिसाइड करते हैं। तो एक शीट मैंने यहाँ पे दे रखी है जो एसक्यूएल कंप्लीट प्रिपरेशन की शीट है। इसमें सारे वो क्वेश्चंस जो आपके इंटरव्यू में पूछे जाने वाले हैं वो मेंशंस हैं। कैसे कि बेसिक एसक्यूएल क्वेरी जब आप जाओगे तो पूछेंगे आपसे कैसे रिट्रीव करते हैं रिकॉर्ड, बहुत ही बेसिक, बहुत ही ईजी है, ठीक है। फैच कैसे करेंगे, वेयर और हैविंग क्लॉज में क्या डिफरेंस है, ये मुझसे पूछा गया था एक इंटरव्यू में। लिमिट क्लॉज क्या होता है, इसका यूज क्या है, ग्रुप बाय क्या है, इन क्या है, ये सारी चीजें बेसिक है। ये आपसे इंटरव्यू में कोई भी इंटरव्यू एज एन फ्रेशर, अगर आपको एक दो साल का एक्सपीरियंस है तो पूछ सकता है, ठीक है। अब बात आती है जॉइंस की। देखो जब आप जॉइंस में बात जाते हो तो कितने टाइप के जॉइंस होते हैं, ये इंटरव्यू का फेवरेट क्वेश्चन होता है, जहां पे आप बताओगे कि लेफ्ट जॉइन होता है, राइट जॉइन होता है, इनर जॉइन होता है, ये वही क्वेश्चन है, आउटर जॉइन होता है। तो जैसे ही आप जॉइन का क्वेश्चन बताओगे वहां से एक लाइन द्वारा से आ जाएगी, क्वेश्चन द्वारा आ जाएगा कि इनर जॉइन में और आउटर जॉइन में क्या डिफरेंस है। जैसे हम बात करते हैं ना कि अगर दो है, मेरे को इनर जॉइन है तो ये वाला पार्ट आएगा, और फिर जब मैं आउटर जॉइन की बात करता हूं तो जैसे मेरा दो टेबल्स हैं, अगर मुझे उसमें से निकालना है तो हम ये आउटर जॉइन की बात करते हैं, ये वाला पार्ट नहीं आएगा, ये वाला, राइट। हाँ, अब क्रॉस जॉइन क्या होता है, मतलब सेल्फ टेबल से क्रॉस जॉइन क्या होता है, लेफ्ट जॉइन क्या होता है, सेल्फ जॉइन क्या होता है। इंटरव्यू जो आपको इंटरव्यू में कंफ्यूज करेगा वो हमेशा क्रॉस और सेल्फ में करेगा, ठीक है। यूनियन, यूनियन ऑल में क्या डिफरेंस है, इसमें हमेशा डुप्लीकेट का डिफरेंस आता है। अगर आपने थोड़ा सा भी एसक्यूएल किया हो तो डुप्लीकेट वैल्यू यूनियन और यूनियन में ऑल में यही डिफरेंस आता है, और इंटरव्यूअर यही जानने की आपसे कोशिश करता है। और how to retrieve a matching, ये सारी टेबल, अब what is importance of on और ज्वाइन, ये आप ज्वाइन में से ये 10 क्वेश्चन तो आप लिख के चलो कि ये आपसे पूछे जाएंगे।
और इनको आप ढंग से कर ही लो, मेरी मानो तो छोड़ना मत, ठीक है। अब सब क्वेरीज पे बात आ जाती है। देखो जनरली जब मैं क्वेश्चन पूछता हूँ इंटरव्यू में तो मैं वर्किंग जानना चाहता हूँ कि एक डेवलपर को सब क्वेरी की अंडरस्टैंडिंग है या नहीं। अगर कोई भी मुझे वर्किंग बता देगा सब क्वेरी की, दैट्स फाइन, वो सब क्वेरी के आंसर कर लेगा, ठीक है। तो ये डिलीट क्या होता है इसमें, सेलेक्ट क्या होता है सब क्वेरी में, तो ये आपको सब क्वेरी आनी चाहिए, बात पक्की है, ठीक है। अब बात आ जाती है इंडेक्सेस पे। देखो जब भी मैं आपसे एक इंटरव्यू में पूछता हूँ, ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन मैंने यहाँ पे इसलिए रख रखे हैं ताकि आपको सारी अंडरस्टैंडिंग लग सके। इसके बाद में मैं आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट सेक्शन में कुछ ऐसे, अ, ब्लॉग्स या फिर ऐसे स्कीमा के लिंक भी दूंगा जिनको आप सिर्फ अपने डेटाबेस में इंपोर्ट करके वो सारे क्वेश्चंस कर सकते हो और आपको आइडिया लग जाएगा प्रैक्टिकली कि कैसे चलता है। अगर आपको करने में कोई भी दिक्कत हो रही है उन क्वेश्चंस को तो मुझे बताना कमेंट सेक्शन में, I will make one video और एक या डेढ़ घंटे या दो घंटे में मैं सारा एसक्यूएल आपको प्रिपेयर करवा दूंगा, जैसा कि बहुत तगड़े तरीके से आपको कभी भी दिक्कत नहीं आएगी, चाहे वो एक पेज की क्वेरी हो चाहे वो चार पेज की क्वेरी हो, ठीक है। अब इंडेक्सेस की बात आती है कि इंडेक्सेस में इंटरव्यूअर पहले यही पूछेगा कि इंडेक्स होता क्या है और मैं इंडेक्स क्यों लगाता हूं, या फिर ये दूसरे तरीके से क्वेश्चन पूछ सकता है कि मैं कैसे अपने परफॉर्मेंस अपनी क्वेरी की एनहांस करूं, कैसे फास्ट करूं। तो देखो यहाँ पे आ जाता है how to index improve a query performance, आ गया। फिर डिफरेंस बिटवीन हमारा cluster and non cluster indexed, ये दो टाइप के इंडेक्स होते हैं। फिर क्रिएट अ टेबल इंडेक्स, फिर इंसर्ट अपडेट पे इंडेक्स और how to remove a index. ये अगर कोई इंडेक्स पे घुस रहा है, तुम्हारे इंटरव्यू में कोई इंडेक्स से घुस रहा है, तो ऑब्वियसली तुमसे इंटरव्यू में वो इंडेक्स क्रिएट करवा के तो नहीं देखेगा, तो ये सारे क्वेश्चन जरूर पूछेगा, इसमें से कोई ना कोई क्वेश्चन फंसेगा, ठीक है। अब बात आती है ट्रांजैक्शन की। देखो इस टॉपिक को समझने के लिए ट्रांजैक्शन को मैं कहता हूं तुम्हें एसिड ना पता होना चाहिए, और ये तुम्हारे बीटेक में तुम्हें कंप्यूटर नेटवर्क में या फिर डीबीएमएस में, हाँ डीबीएमएस में पढ़ा दिया होगा, ये डीबीएमएस में तुम्हारा टॉपिक होगा जहां पे तुम्हें पढ़ाया गया होगा कि एसिड प्रॉपर्टीज क्या होती है, तो ये तुम्हें समझ में आ रहा होगा। तो देखो एसक्यूएल एसिड प्रॉपर्टीज कहा था ना मैंने, एसिड ट्रांजैक्शंस, तो ये भी क्वेश्चन आ सकता है कि कमिट और रोल बैक में क्या डिफरेंस है, डेड पूल क्या होता है, सेगमेंट क्या होता है, ये सारी चीजें आपको हेल्प करेंगी जानने के लिए। लास्ट में जो मुझे चीजें इंपॉर्टेंट लगती हैं वो है स्टोर प्रोसीजर। अब स्टोर प्रोसीजर और फंक्शंस ऑब्वियसली इंटरव्यू में पूछे जाते हैं और इंटरव्यूअर इस पे फोकस भी करता है, क्योंकि एक डेवलपर को स्टोर प्रोसीजर्स और फंक्शंस पता होने चाहिए कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है। तो जब आप एक इंटरव्यू में जाओगे तो आपसे पूछेगा कि एसक्यूएल में स्टोर प्रोसीजर कैसे लिखते हैं, तो आप सिंटेक्स पता होना चाहिए आपको। फिर आप डिफरेंस क्या है दोनों में, प्रोसीजर और स्टोर प्रोसीजर एसक्यूएल में कैसे लिखेंगे, और पैरामेट्रिक कैसे बनाएंगे, नॉन पैरामेट्रिक कैसे बनाएंगे, फंक्शंस में क्या डिफरेंस होता है, ये सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। और आप एक डेवलपर हो तो ऑब्वियसली आपको ये सारी चीजें एक अच्छे तौर पे आनी चाहिए।
अब बात करते हैं, ये तो बात रही थ्योरेटिकल। अब भैया मैं कैसे प्रैक्टिस करूंगा, अपनी एसक्यूएल की कमांड को कैसे करूंगा, तो मैं आपको कुछ चीजें देता हूं जिससे आप, मैंने प्रैक्टिस की थी और वो मुझे एक अच्छे तौर पे ज्यादातर हेल्प भी की है हमेशा। तो देखो ये एक गिटहब है, ठीक है, आ, यहाँ पे एचआर का स्कीमा दे रखा है, आपको कुछ नहीं करना, बस इसको कॉपी पेस्ट करना या फिर इसको डाउनलोड करना, आपने माईएसक्यूएल डेवलपर में इंपोर्ट कर लेना, ठीक है। अगर देखो ये सारी चीजें नहीं पता है आपको कैसे करनी है तो ऑब्वियसली मुझे बता देना कमेंट सेक्शन में, मैं आपके लिए स्पेशल एक वीडियो बना दूंगा जिसमें इंपोर्ट करना, रिवर्स इंजीनियरिंग करना, अच्छे से एसक्यूएल को समझना, क्वेरी कैसे चलती है इंटरनली, वो सारी चीजें मैं एक एसक्यूएल का कंप्लीट कोर्स आपके लिए डाल दूंगा, ठीक है। हाँ, लेकिन अगर, आ, पहले से आपको आती है और ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं तो I don't think so कि मुझे उस पर एक्स्ट्रा टाइम लगाना चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ से ये पूरा स्कीमा आपने कॉपी कर लिया, फिर एक और वेबसाइट है डब्ल्यू थ्री में, दोनों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ठीक है। ये उसी जो ड-, जैसे ये डेटाबेस है ना, यहाँ पे देखो ये डिपार्टमेंट आईडी, डिपार्टमेंट नेम, तो यहाँ पे भी बहुत सारे डेटाबेसेस यहाँ पे दे रखे हैं, department ID, jobs and all. इसके बेसिस पे ये सारे क्वेश्चंस यहाँ पे बनाए गए हैं। अगर नहीं भी बनाए गए हों, अगर यहाँ से आपको क्वेश्चन नहीं मिल रहे तो एक काम करना, इस डेटाबेस को, पूरी स्कीमा को जब बन जाए और ये सारा स्कीमा आप चैट जीपीटी को देना और बोलना कि इसमें से कुछ क्वेश्चंस जो भी हमने ये अभी where clause, basic query, transactions, union और ये सारे के पढ़े हैं, मुझे कुछ कुछ क्वेश्चंस बना के दे दे। वो आपको सारे क्वेश्चन बना के दे देगा। बट इसमें सारे क्वेश्चंस हैं फिर भी कि देखो मैं आपको सैंपल टेबल्स दिखाता हूँ, ये टेबल्स यहाँ पे बना रहा है, ठीक है। और नहीं तो चैट जीपीटी को आप ये सारा डेटा देना, टेबल्स के हिसाब से वो बना के दे देगा, ठीक है। एआई को जैसे यूटिलाइज करना है एज एन डेवलपर, वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप जैसे क्लिक ऑन द सॉल्यूशंस, पहला वाला क्या है, इस, इसको पढ़ो, from the SQL table SQL query to find the first name and last name, salary. ये आपको बेसिक से स्टार्ट करवाएगा, इसमें सारी चीजें हैं, बेसिक से स्टार्ट करवा के जॉइंस तक पहुंचा देगा ये आपको कि सारी चीजें कैसे करनी है, जॉइंस कैसे करनी है। तो ये टोटल कितने क्वेश्चंस हैं, ये थर्टी क्वेश्चंस के अराउंड होंगे टोटल, ट्वेंटी सिक्स हैं, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन, हाँ टोटल हमारे कितने क्वेश्चंस हैं, ट्वेंटी सेवन क्वेश्चंस हैं। इन ट्वेंटी सेवन क्वेश्चंस को करने के बाद आपको एक कॉन्फिडेंस फील होगा। और इसके बाद भी अगर कुछ क्वेश्चंस बचते हैं तो मुझे बताना, मैं आपको एक एम्प्लॉय का स्कीमा और दे दूंगा जो आपके और ज्यादा कॉन्फिडेंस आपको बूस्ट कर देगा, ठीक है। I hope ये जर्नी आपको एक अच्छे तौर पे लेके जाएगी, एक अच्छा डेवलपर बनाएगी। अगर इस वीडियो ने थोड़ी सी भी हेल्प की है तो, अगर थोड़ा सा भी आपको गाइड किया है तो वीडियो को कर देना लाइक और चैनल को कर देना सब्सक्राइब। अगर कुछ और डाउट है तो Telegram ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे मुझसे बात कर सकते हो। Okay, I will see you next video, till then take care, bye bye.